जय श्री कृष्णा, राधे राधे। सभी कामनाओं को पूर्ण करने वाली कामदा एकादशी की आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। भगवान लक्ष्मी नारायण आप सभी की मनोकामना पूरी करें। आज की इस वीडियो में हम कामदा एकादशी की व्रत कथा सुनेंगे। बोलिए विष्णु भगवान की जय हो, लक्ष्मी माता की जय हो। एक समय की बात है, श्री कृष्ण के प्रिय सखा अर्जुन ने कहा, हे कमल नयन, मैं आपको कोटि कोटि नमन करता हूँ। हे जगदीश्वर, मैं आपसे प्रार्थना करता हूँ कि आप मुझे चैत्र माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी के बारे में बताइए। इस एकादशी का क्या नाम है? इस व्रत को पहले किसने किया और इसके करने से किस फल की प्राप्ति होती है? तब भगवान कृष्ण ने कहा, हे अर्जुन, एक बार यही प्रश्न राजा दिलीप ने गुरु वशिष्ठ जी से किया था। वह वृतांत मैं तुम्हें सुनाता हूँ। राजा दिलीप ने गुरु वशिष्ठ जी से पूछा, हे गुरुदेव, चैत्र माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी का क्या नाम है? उसमें किस देवता का पूजन होता है? इस एकादशी के करने का क्या विधान है? आप मुझे कृपा पूर्वक विस्तार से कहिए। तब मुनि वशिष्ठ जी बोले, हे राजन, चैत्र माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी का नाम कामदा एकादशी है। यह सभी पापों को नष्ट करने वाली है। जैसे अग्नि काष्ठ को जलाकर राख कर देती है, वैसे ही कामदा एकादशी के पुण्य के प्रभाव से सभी पाप नष्ट हो जाते हैं और तेजस्वी पुत्र की प्राप्ति होती है। इस उपवास को करने से मनुष्य निकृष्ट योनि से मुक्त हो जाते हैं और उन्हें स्वर्ग की प्राप्ति होती है। मैं आपसे इस एकादशी की कथा कहता हूँ, आप ध्यान से सुनो। प्राचीन समय में भागीपुर नाम का एक नगर था, जिस पर पुंडरीक नाम का एक राजा राज्य करता था। राजा पुंडरीक अनेकों ऐश्वर्यों से युक्त था। उसके राज्य में अनेकों अप्सराएं, गंधर्व, किन्नर आदि वास करते थे। उसी नगर में ललित और ललिता नाम के गायन विद्या में पारंगत गंधर्व स्त्री पुरुष अति संपन्न घर में निवास करते हुए विहार किया करते थे। उन दोनों में इतना प्रेम था कि अलग हो जाने की कल्पना मात्र से वे व्यथित हो जाते थे। एक दिन की बात है, राजा पुंडरीक गंधर्वों के साथ सभा में विराजमान थे। वहां अन्य गंधर्वों के साथ ललित भी गायन कर रहा था। उस समय उसकी प्रियतमा ललिता वहां पर उपस्थित नहीं थी। गायन करते करते अचानक उसे ललिता का ध्यान आ गया, जिस कारण वह अशुद्ध गायन करने लगा। नागराज करकोटक ने राजा पुंडरीक से उसकी शिकायत कर दी। इस पर राजा को भयंकर क्रोध आया और उन्होंने क्रोध के कारण ललित को श्राप दे दिया। अरे नीच, तू मेरे सम्मुख गायन करते हुए भी अपनी स्त्री का स्मरण कर रहा है। जा, तू नरभक्षी दैत्य बन और अपने कर्म के फल भोग।
ललित गंधर्व उसी समय राजा पुंडरीक के श्राप से एक भयंकर दैत्य बन गया। उसका मुख विकराल हो गया, उसके नेत्र सूर्य और चंद्रमा के समान प्रदीप्त होने लगे। मुख से आग की भयंकर ज्वालाएं निकलने लगी। उसकी नाक पर्वत की कंदरा के समान विशाल हो गई, गर्दन पहाड़ के समान हो गई, उसकी भुजाएं भी दो दो योजन लंबी हो गई और इस तरह से उसका शरीर आठ योजन का हो गया। राक्षस बन जाने पर वह अनेक दुखों को भोगने लगा। अपने प्रियतम ललित का ऐसा हाल होने पर ललिता बहुत दुख से व्यथित हो गई। अपने पति के उद्धार का विचार करने लगी। मैं कहाँ जाऊं और क्या करूं, किस जतन से अपने पति को इस कष्ट से मुक्त करूं। राक्षस बना ललित घोर वन में रहता हुआ अनेक प्रकार के पाप करने लगा। उसकी स्त्री ललिता भी उसके पीछे पीछे जाती। जहां जहां वह राक्षस जाता वहीं वहीं ललिता भी जाती और उसकी स्थिति देखकर विलाप करने लगती। एक दिन की बात है, ललिता अपने पति के पीछे पीछे चलते हुई विंध्याचल पर्वत पर पहुंच गई। उसने उस स्थान पर श्रृंगी मुनि का आश्रम देखा। वह उस आश्रम में गई और मुनि के सामने पहुंचकर दंडवत प्रणाम करके विनीत भाव से प्रार्थना करने लगी, हे महर्षि, मैं गंधर्व पुत्री ललिता हूँ। मेरे पति राजा पुंडरीक के श्राप से भयंकर दैत्य बन गए हैं। इससे मुझे अपार दुख हो रहा है। अपने पति के कष्ट के कारण मैं बहुत दुखी हूँ। हे मुनिवर, कृपा करके आप उन्हें राक्षस योनि से मुक्त होने का कोई उपाय बताइए। सारा वृतांत जानकर श्रृंगी मुनि ने कहा, हे पुत्री, चैत्र माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी का नाम कामदा एकादशी है। इस एकादशी का व्रत करने से सभी मनोरथ सिद्ध होते हैं, सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। यदि तुम श्रद्धा पूर्वक इस एकादशी का व्रत करो और उसके पुण्य को अपने पति को दे दो तो वह राक्षस योनि से मुक्त हो जाएगा और राजा का श्राप भी शांत हो जाएगा। ऋषि के कहे अनुसार ललिता ने श्रद्धा से कामदा एकादशी का व्रत किया। द्वादशी के दिन ब्राह्मणों के सामने अपने व्रत का फल अपने पति को दिया और ईश्वर से प्रार्थना की, हे प्रभु, मैंने जो यह एकादशी का उपवास किया उसका फल मेरे पति को मिले, जिससे कि उनकी राक्षस योनि से मुक्ति हो जाए। एकादशी का फल देते ही उसका पति राक्षस योनि से मुक्त हो गया और अपने दिव्य स्वरूप को प्राप्त हुआ। अनेकों सुंदर वस्त्र और आभूषणों से अलंकृत होकर पहले की भांति ललिता के साथ विहार करने लगा। कामदा एकादशी के व्रत के प्रभाव से वह पहले की तरह ही सुंदर हो गया और मृत्यु के बाद दोनों पति पत्नी पुष्पक विमान पर बैठकर विष्णु लोक को चले गए। श्री कृष्ण कहते हैं, हे अर्जुन, इस उपवास को विधि पूर्वक करने से सभी प्रकार के पाप नष्ट हो जाते हैं। सच ही कहा है, प्राणी अपने सुखों का चिंतन करे, इसमें कोई बुराई नहीं, किंतु समय असमय ऐसा चिंतन प्राणी को उसके कर्तव्यों से, उसके दायित्वों से विमुख कर देता है, जिससे उसे भयंकर कष्ट भोगने पड़ते हैं। गंधर्व ललित ने भी राक्षस होकर निंदित कर्म किए और कष्ट भोगे, परंतु भगवान श्री हरि की अनुकंपा का कोई अंत नहीं। बोलिए विष्णु भगवान की जय हो, लक्ष्मी माता की जय हो, एकादशी माता की जय हो।